नमस्कार दोस्तों and welcome to my channel. तो कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों, आज की कहानी है एक माँ बेटी और उनकी मीठी मीठी नोकझोंक के बारे में। तो क्या आप तैयार हैं ये कहानी सुनने के लिए? तो आइए शुरू करते हैं। उस रात को आरती ने अपनी माँ से झगड़ा किया और वो घर से निकल गई। रास्ते में चलते चलते उसे ध्यान आया कि उसके पास तो बिल्कुल पैसे नहीं हैं। यहाँ तक कि उसके पास घर पर एक फ़ोन करने के भी पैसे नहीं थे। उसी समय वो एक होटल के यहाँ से गुजर रही थी, जहाँ से noodles की बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी। अचानक आरती को भूख लगने लगी। उसका बहुत मन हुआ कि वो रुककर एक प्लेट noodles खा ले, लेकिन उसके पास तो पैसे नहीं थे। जब होटल के मालिक ने उस हिचकिचाती हुई लड़की को वहाँ खड़े देखा तो उसने पूछा कि बेटा, क्या तुम noodles खाना चाहती हो? तो आरती ने शर्माते हुए सर झुकाकर बोला कि मेरे पास बिल्कुल पैसे नहीं हैं। तो होटल वाले ने कहा कि कोई बात नहीं, आज मैं तुम्हें अपनी तरफ से खिला देता हूँ, आ जाओ। थोड़ी ही देर में होटल वाला आरती के लिए गर्मा गर्म noodles लेकर आ गया। आरती ने noodles खाए और उसकी आंखों में आंसू आ गए। तो होटल के मालिक ने पूछा कि क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो बेटी? तो आरती ने जवाब दिया कि कुछ नहीं, आपकी अच्छाई और नेकी देखकर मेरा दिल भर आया, आप बहुत अच्छे इंसान हैं। फिर आरती ने कहा, एक आप हैं जिन्होंने अनजान होते हुए भी मुझे अंदर बुलाया और noodles खिलाए, और एक मेरी माँ है जिन्होंने छोटे से झगड़े के बाद मुझे घर से निकाल दिया, वो बहुत बुरी हैं। तो होटल वाले ने कहा कि तुम ऐसे क्यों सोच रही हो, एक बार फिर से सोच कर देखो। मैंने तो सिर्फ तुम्हें एक प्लेट noodles खिलाए हैं और तुम्हें मुझ में अच्छाई और नेकी दिखने लगी, लेकिन तुम्हारी माँ ने तो बचपन से लेके आज तक तुम्हारा कितना ख्याल रखा है, तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी की है, तुम्हारी बहुत देखभाल की है, तो क्या तुमने उन्हें कभी धन्यवाद दिया? इसकी बजाय तुम उनसे लड़ के घर से आ गई। आरती उनकी बातें सुन के चकित रह गई। उसे एहसास हुआ कि मैंने इस तरीके से कभी क्यों नहीं सोचा। इस अनजान व्यक्ति ने मुझे एक प्लेट noodles खिलाए और मैं इनकी शुक्रगुजार बन गई, लेकिन मेरी माँ ने तो आज तक मेरे लिए कितना कुछ किया है, मेरा कितना ख्याल रखा है, लेकिन मैंने कभी उनका धन्यवाद नहीं दिया, मैंने कभी उनके लिए इस तरीके से नहीं सोचा। अब आरती घर वापस जाने के लिए निकल गई। रास्ते में जाते जाते वो सोच रही थी कि मैं घर जाकर माँ से क्या कहूँगी कि माँ मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था।
जैसे ही आरती घर पहुँची, उसने अपनी माँ को देखा। वो बहुत परेशान और उदास लग रही थी। वो आरती को हर जगह ढूँढने के बाद थक कर बैठ गई थी। आरती को देखते ही उसकी माँ बोली, बेटी तुम कहाँ चली गई थी? मैं तुम्हें कब से ढूंढ रही हूँ? फिर माँ ने कहा कि बेटा तुम्हें भूख लगी होगी, मैंने तुम्हारे लिए गर्मा गर्म खाना बनाकर रखा है, आ जाओ जल्दी से खा लो वरना खाना ठंडा हो जाएगा। आरती अपनी माँ से लिपट कर रोने लगी। उसे अब अपनी गलती और अपने माँ के प्यार का एहसास हो गया था। तो दोस्तों, हमारे माता पिता का प्यार और हमारी परवाह ही वो सबसे अनमोल तोहफे हैं जो हमें जन्म से ही मिले हैं। हमें इनकी कद्र करनी चाहिए। हमारे माता पिता ही हैं जो बिना किसी एक्सपेक्टेशन के हमसे खूब प्यार करते हैं और हमारी ज़िंदगी भर देखभाल करते हैं और हमारी चिंता करते हैं। हमें भी उनकी कद्र करनी चाहिए और उनसे बहुत प्यार करना चाहिए। तो I hope आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। If you like the story please share with your friends and family. Don't forget to subscribe to my channel Stories with Parul. See you soon with my next story. तब तक के लिए नमस्कार and take care of yourself. Bye bye.